चट पूजा भारत में भगवान सूरी के उपासना का सबसे प्रसिद्ध हिंदू त्योहार है इस त्योहार को शष्ठी तिथी पर मनाया जाता है जिस कारण इसे सूरे शष्ठी वृत या चट कहा गया है ये त्योहार एक साल में दो बार मनाया जाता है पहली बार चैत्र महीने में और दूसरी बार कार्तिक महीने में हिंदू पंचांग के अनुसार चैत्र शुकलपक्ष की शष्ठी पर मनाये जाने वाले चट त्योहार को चैती चट कहा जाता है जबकि कार्तिक शुक्लपक्ष की शष्ठी पर मनाय जाने वाले इस त्योहार को कार्तिक छट कहा जाता है बिहार और उत्तर प्रदेश में ये त्योहार काफी लोक प्रिय है इस त्योहार को यहां पर पारिवारिक सुख सम्रध्धी और मनो वांचित फल प्राप्ति के लिए मनाया जाता है दिवाली के बाद सबसे बड़ा त्योहार आता है छट पूजा इस पर्व को छट, छटी, डाला छट, डाला पूजा सुर्य शष्ठी जैसे अनेक नामों से भी जाना जाता है छट का भूजपुरी में आर्थ होता है छटा दिन कार्थिक महिने की चतुर्थी से शुरू होकर सब्तमी तक मनाया जाने वाला ये त्योहार चार दिनों तक चलता है मुख्य पूजा कार्थिक माह के शुक्ल पक्ष की छटी के दिन की जाती है इस दोरान सूर्य भगवान को अर्द दे कर उपासना की जाती है धार्मिक मानिताओं के अनुसार छट देवी सूर्य देव की बहन है और उन्ही को प्रसंद करने के लिए भगवान सूर्य की अराधना की जाती है इस दिन सूर्य के भी पूजा की जाती है, माना जाता है जो व्यक्ति छट माता की इन दिनों पूजा करता है, छट माता उनकी संतानों की रक्षा करती है यह रिपोर्ट एक्सपोज इंडिया करता है